हम्म। देखिए, जब ट्रेन साउंडिंग फर्स्ट टाइम की होगी उस समय डिस्टेंस क्या रहा था? डी। क्लियर? और जब इको सुना और ट्रेन कहां पे आ गई? यहां पे। यहां से कितना डिस्टेंस आ गई? एक्स। अब बताइए साउंड कितना ट्रेवल करेगा और ट्रेन कितना ट्रेवल करेगी?
डी प्लस नहीं।
इतना एक ट्रेन ट्रेवल करेगी एक्स माइनस डी, कोई डाउट?
हाँ।
और साउंड कितना ट्रेवल करेगा?
डी माइनस
यहां से sound हुआ, ऐसे गया और फिर ऐसे आया,
D plus X.
हाँ, एक्स प्लस डी।
लेकिन दोनों का टाइमिंग क्या होगा? सेम। इक्वेशन क्या बनेगा? टी इक्वल टू बोलो x minus D upon speed of train equal to बोलो D by V S plus X by V S.
D by V S plus X by V S.
क्या सभी लोग क्लियर हैं? क्या सभी लोग क्लियर हैं?
Yes sir.
कितना आ जाएगा? एक्स बाई वी टी। क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं? आप लोग को दिख रहा है?
हाँ, दिख रहा है।
हाँ।
इसको आप इसको इधर ले जाओगे और इसको इधर ले आओगे, क्या होगा बेटा? X by V T minus X by V S equal to D by V S minus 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 plus D by V T. Clear हुआ? X by V T minus X by V S V by, uh, D by V S plus D by V T. X common कर लीजिए, यहां पे डी कॉमन कर लीजिए, एलसीएम।
क्या क्लियर हुए आप लोग या दिक्कत है?
क्लियर है सर।
एक्स का वैल्यू क्या आ गया? What is the x? What is the x? X is the position of the echo heard by the train when train is away from the far away from the hill.
Far away from the hill.
Clear? क्या मैं रफ करूँ? रफ करूँ क्या? चलिए नेक्स्ट टॉपिक लिखिएगा। Frequency in the string. Frequency in the string. पहले मैं बता चुका हूँ। स्वानंद, स्वानंद,
हाँ।
इसमें जो वेव डेवलप होगा कौन सा वेव होगा? या वेव कौन सा वेव होगा?
लॉन्गिट्यूडनल।
हम्म, बताओ। इतना पढ़ाने के बावजूद भी पस, पस, मतलब ये आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं कि what is the name of that wave are developed in that string. और भी what is the name?
Transverse.
हाँ, क्या?
Transverse mechanical wave.
एक्सीलेंट, बहुत अच्छी बात, 100% सही। कौन सा वेव? ट्रांसवर्स वेव। क्यों?
बता चुका हूँ, सारी बातें बता चुका हूँ। या किसका डायरेक्शन है?
Propagation of energy.
Hmm,
Propagation of energy of wave.
Wave. And what is this, what is this,
Particle motion.
what is this? Hello, हाँ सर, हेलो,
हाँ मैं आयुष बोल रहा हूँ, आपने फोन किया था।
हाँ मैं Pandey Sir बोल रहा हूँ बेटा।
हाँ हाँ।
क्लास क्यों नहीं अटेंड किया? छह बजे से क्लास था तुम्हारा।
छह बजे से मुझे लगा कि वही वाला फाउंडेशन वाला होगा जो सुबह था, मतलब वही टेंथ का कोर्स था क्या वही तो?
No, actually I told you ना कि आपका, अ, बोर्ड का सिक्स टू एट चलेगा, अभी चल रहा है बायो का आपका।
मतलब सिक्स टू एट मतलब वही है, सीबीएसई वाला ही चला है, मतलब एनसीईआरटी का।
हाँ बोर्ड का exact you only for board, nothing else.
अच्छा। मतलब सुबह वाली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं जो अभी वाली है।
हाँ अभी ही आपके लिए है, सुबह वाली अलग है, वो सिर्फ फाउंडेशन के लिए है।
अच्छा। अच्छा, मुझे सुबह वही गड़बड़ लगी कि ये क्या है।
नहीं, अभी सिक्स टू एट वाला बैच आपके लिए है, प्योरली बोर्ड के लिए है।
अच्छा।
Now biology, biology lecture is going on, you आप ज्वाइन कर सकते हो, अभी टाइम है।
हाँ हाँ, ज्वाइन कर ही गया था मैंने, नहीं डालता था।
हम्म, ज्वाइन करो, ठीक, ओके बेटा।
ठीक है।
हम्म, क्लियर हुआ बेटा? So this is called medium particle. और यह एक दूसरे पे क्या है? परपेंडिकुलर। या ऑसिलेशन ऑफ वेव है और क्या है? Direction of wave. इस तरह के वेव को क्या कहते हैं? ट्रांसवर्स वेव। क्या कहते हैं? Transverse wave. इसका स्पीड कितना होता है? क्या होता है स्पीड? और वे क्या होता है?
Sir omega by के।
नहीं,
N lambda.
Tension upon
hmm,
M upon lambda.
कुछ भी पढ़ाई नहीं हो रहा, खाली कुछ भी पढ़ाई नहीं हो रहा।
N lambda.
सर ओमेगा बाय के मतलब लैम्डा एफ ना।
Root T by T by mu.
Hmm, where nu is m by L, mass per unit length,
Mass per unit length.
Transverse wave में। अभी कुछ दिन ही पहले मैंने बताया था, कितना दिन पहले बताया था? यही अगर लॉन्ग, अ, लॉन्गिट्यूडनल वेव की बात करेंगे तो स्पीड क्या हो जाएगा बोलो?
Beta by rho.
आइसोथर्मल के लिए, सॉरी आइडियाबेटिक के लिए beta equal to gamma P. Isothermal के लिए बीटा इक्वल टू पी।
Gamma P.
मैं बता चुका हूं, सारी बात बता चुका हूं।
जी।
अब याद करना और, अ, ये सब आपके जी में काम है, मेरी, मेरा काम नहीं। मुझे नीट का एग्जाम नहीं देना है, आपको देना है। मेरे भी वक्त में मेरे टीचर सही बोलते थे, मेरे टीचर्स वही बोलते थे, यही बात बोलते थे कि मुझे जेई का एग्जाम नहीं देना है, आप लोग को देना, आपको पढ़ना है पढ़ो, नहीं पढ़ना है मेरा काम है पढ़ा देना। सही बात है, वो पढ़ा के बेचारे चले गए। यह लॉन्गिट्यूडनल वेव के लिए मैं दो तीन बार बता चुका हूं। यह ट्रांसवर्स वेव क्या मैं रफ करूं? क्या मैं रफ करूं? अरे इतना तो बोल दो हाँ या ना।
एक।
हाँ सर।
पौरवी, पौरवी, मुझे ऐसा लगता है कि प्रसाद की जरूरत है तुमको।
हाँ सर।
क्या? हम्म, क्या नहीं?
नहीं सर। नहीं।
मुझे तो लग रहा है नहीं।
नहीं नहीं नहीं।
मुझे कल मैं सोच रहा हूं कि बुलाऊं तुमको, दो चार छड़ी दूंगा नहीं तब तक वो तुम नहीं सुधरने वाली। वो तो अभी छड़ी देने वाला था तब तक वो भाग गया ननिहाल। कल तुम दोपहर में आ जाओ बारह बजे ऑफिस पे। और भी
हाँ सर।
पूर हाँ नहीं, अगर नहीं आई तो मैं घर पे पहुंच जाऊंगा छड़ी लेकर।
हाँ सर, हाँ सर।
चलो मैं बढ़ूं आगे। लिखो टॉपिक का नाम, frequency emitted by a vibrating string. Frequency developed by a vibrating string. और दिशा, दिशा बेटा, अब तुमको भी मार खाने की जरूरत पड़ रही है, मुझे ऐसा लग रहा है।
Yes sir. Yes sir.
अगर रिवीजन नहीं कर रहे हो और कुछ नहीं हो रहा है तो no meaning of this class, कोई मतलब नहीं है क्लास करने का अगर आप नहीं रिवीजन करोगे तो।
देखो स्ट्रिंग है, इसमें जो वेव प्रोड्यूस होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है बताओ? फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला स्पीड इक्वल टू क्या होता है? एन लैम्डा। फ्रीक्वेंसी क्या होता है? स्पीड बाई लैम्डा लिख सकता हूं।
Lambda. Hmm.
वी का फॉर्मूला आप जानते हो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हैं?
हम्म।
हमने कुछ नहीं किया, वी का फॉर्मूला लिख दिया यहाँ पे। क्लियर हुए? बढ़ूं आगे, रब करूं?
हम्म।
एक बात और, इसको कहते हैं वन वेवलेंथ, पता है ना?
हम्म।
एक कंप्लीट रेवोल्यूशन में जो लेंथ कवर करता है उसको कहते हैं वन वेवलेंथ, और यहाँ से यहाँ तक जाने में जो टाइम लगता है उसे कहते हैं टाइम पीरियड, पता ही होना चाहिए। इसको कहते हैं हाफ वेवलेंथ,
हम्म। हम्म। केमिस्ट्री में हाफ टाइम पीरियड।
और इसको कहते हैं क्वार्टर वेवलेंथ। क्लियर? क्लियर? क्या मैं रफ करूँ? रफ कर रहा हूँ। अगर कोई स्ट्रिंग है और दोनों एंड फिक्स है, मैं बता चुका हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ। अगर कोई स्ट्रिंग है और दोनों एंड फिक्स है और इसको ऑसिलेट कराया गया तो इसमें क्या प्रोड्यूस होगा? इसमें क्या प्रोड्यूस होगा?
वेव।
वेव तो होगा, लेकिन कौन सा wave?
Transverse.
Standing wave, standing transverse wave बोल सकते हो।
क्यों standing transverse wave? Standing wave किसे कहते हैं?
हम्म।
क्योंकि जब दो wave same frequency with the same amplitude but
Super
Amplitude.
opposite direction, but opposite direction यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, मतलब स्टैंडिंग वेव प्रोड्यूस होगा। इस पॉइंट को कहते हैं नोडल पॉइंट्स। बता चुका हूँ सारी बातें। यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मिनिमम होता है, बता चुका हूँ सारी बातें। इसको कहते हैं नोड। इस पॉइंट्स को कहते हैं एंटी नोड्स। यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है, बता चुका हूँ सारी बातें। क्लियर हुआ? अगर कोई स्ट्रिंग ऐसा हो जिसका एक एंड फिक्स हो और एक एंड फ्री हिंज्ड हो, नहीं हिंज्ड हो, हिंज्ड समझ में आ रहा होगा या दिक्कत है, तो यहाँ पे एक कैसे फॉर्म करेगा, ऐसा बनेगा। यहाँ पे क्या बनेगा, नोड, और यहाँ पे क्या बनेगा, एंटी नोड। मैं पहले बता चुका हूँ, ये सारे पॉइंट्स बता चुका हूँ। या तो हिंज्ड हो या फ्री हो, कुछ भी हो। क्या मैं इसको रफ करूँ?
Yes sir.
चलो अब आगे लिखिए, टाइप्स ऑफ फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस्ड। कितने टाइप्स के फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस्ड होते हैं? देखिए हम किसकी बात करने जा रहे हैं, वन, एक स्ट्रिंग जिसका दोनों एंड क्या हो, फिक्स हो। दोनों एंड फिक्स होगा तो क्या होगा, स्टैंडिंग ट्रांसवर्स वेव प्रोड्यूस होगा। क्या प्रोड्यूस होगा, स्टैंडिंग ट्रांसवर्स वेव।
अगर ऐसा वेव प्रोड्यूस हो, ऐसा भी हो सकता है, कंसंट्रेट होके सुनिए, इस पे न्यूमेरिकल्स एक दो नहीं, हर साल एक दो रहते हैं, प्लीज। अगर ऐसा कंडीशन हो, इसका लेंथ कितना है? एल। वेव लेंथ कितना होगा? एल इक्वल टू कितना होगा? कोई बच्चा बता सकता है? Lambda by two.
Lambda by two.
कोई डाउट बेटा? सही लिख रहा हूं मैं? सही लिख रहा हूं मैं? लैम्डा इक्वल टू क्या आ जाएगा? Two L. इस तरह के अगर ऐसा फॉर्म हो, ऐसा इमेज बने, इसको कहते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं? फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं बेटा? Fundamental frequency. इसका स्पीड, फ्रीक्वेंसी क्या होगा बोलिए? अभी फॉर्मूला बताया था बेटा,
One upon lambda root of T by.
Two N L.
Hmm.
यही बताया था बेटा, यही फॉर्मूला बताया था।
Yes. Hmm.
फ्रीक्वेंसी को न्यू ले लो, लेमडा का वैल्यू क्या आ जाएगा
Two L.
लिख सकते हैं। यहां पे वर्ड क्या आया? फर्स्ट। अगर वन आया, पहला वर्ड बोला फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, यहां पे वन आया तो इसको बोल सकते हैं फर्स्ट हार्मोनिक।
हम्म।
क्लियर हुआ? क्लियर हुआ?
हम्म।
क्या मैं रफ करूं इसको
हाँ सर।
या मोड? इसको कहते हैं मोड फर्स्ट, इसको कहते हैं मोड फर्स्ट। अब आइए मोड सेकेंड, रफ कर रहा हूं, मोड सेकेंड, इसको क्या कहते हैं? मोड सेकेंड,
सेकंड.
या एल होगा, एल इक्वल टू क्या होगा?
Lambda.
लैम्डा। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला
One upon lambda root of T by nu.
तो क्या लिख सकता हूं?
लेकिन पहले वाला फॉर्मूला में अभी वाले फॉर्मूले में थोड़ा अंतर नहीं दिख रहा है। पहले वाले फॉर्मूले में नीचे टू एल था, अभी एल है।
हम्म।
तो अगर हम जनरलाइज करें, सेम तरह का लाना चाहें तो क्या ऐसा लिख सकता है?
Double. Two into first.
या पहले वाला फॉर्मूला जैसा हो गया?
हम्म।
इसको कहते हैं, क्या कहते हैं?
Second harmonic.
यहां पे टू आया, क्या कहेंगे? या इसको कहते हैं फर्स्ट ओवरटोन, क्या कहेंगे?
हम्म।
फर्स्ट ओवरटोन। सेकेंड हार्मोनिक को कहते हैं फर्स्ट ओवरटोन। अगर मोड थर्ड की बात करें,
Second overtone.
इसका डायग्राम कैसा होगा?
One and half by
ऐसा होगा, मान लेना, थोड़ा सा समझ में आ रहा है ना?
हम्म।
यह length L, L equal to क्या होगा? यह लेमडा और यह लेमडा बाय टू, क्या आ गया? Three lambda by two. Lambda का वैल्यू, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला कितना आ जाएगा? गलती लिख दिया, हो जाएगा। यहां पे क्या आ गया? थर्ड हार्मोनिक
हार्मोनिक.
या सेकेंड ओवरटोन।
हम्म।
आप देख रहे हो फर्स्ट में यहाँ पे फर्स्ट था, सेकंड में यहाँ पे सेकंड है, थर्ड में यहाँ पे थर्ड है। एन मोड होगा तो क्या लिखेंगे?
N harmonic, n minus one overtone.
हम्म, फ्रीक्वेंसी क्या होगा? एनपी बोल देते हैं।
यह होगा। क्लियर?
हम्म।
क्या मैं रफ करूँ? देखो ये सब चीज रटने वाली चीज नहीं, समझने वाली है। समझ के दो चार दस क्वेश्चन कर लोगे, हमेशा के लिए दिमाग में बैठ जाएगा। सेकंड है, one end is fixed and another end is free.
Sir
हम्म, बोलिए।
एन मोड के लिए क्या लिखा था आपने?
एन ने पी मोड माना था,
हम्म।
अच्छा।
यह लिखा। टाइम खत्म हो गया, टाइम खत्म हो गया, एक मिनट बच गया। क्या करना है, आना है
आगे क्या पढ़ाने वाले हो सर?
इस आगे, मतलब इसी को कंटिन्यू करेंगे और क्या।
नहीं मतलब अभी तो फाइनल फॉर्मूला निकल गया ना, तो इसके आगे पाइप ले रहे हो क्या?
तो अभी एक एंड, एक नहीं, इसके बाद वाला पाइप। यह अभी हम किसकी बात करें, ट्रांसवर्स वेव। पाइप किसका एप्लीकेशन है, लॉन्गिट्यूडनल।
हम्म। लॉन्जिट्यूडनल का।
तो ट्रांसवर्स खत्म होगा तब ना लॉन्गिट्यूडनल की बात करेंगे।
तो वही ना, अभी बाकी है क्या और ट्रांसफर?
हाँ अभी बाकी है एक एंड, दोनों एंड फिक्स वाला क्लियर हो गया। अब एक और बाकी है, one end is fix, one end is free.
हम्म। थ्री, थ्री, हम्म।
तो क्या करूँ, ले लूं? रिज्वाइन हो रहे हो?
हाँ सर, फिफ्टीन मिनट्स में।
ठीक, आ जाओ। One end is fixed, another end is free. ठीक, कैसा डायग्राम बनेगा?